Vi internet problem. दोस्तों अगर आपका भी vi sim है और जिसमें आपका यहाँ पे ई प्रॉब्लम्स देखने को मिलता है तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। आज इस वीडियो में बताएंगे vi sim का यहाँ पे e network problem क्यों आता है और ये आपको यहाँ पे क्यों प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है, इस प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स आउट करना है, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। आपके पास चाहे यहाँ पे कोई सा भी मोबाइल हो जिसमें आपका यहाँ पे vi sim है एंड आपको नेटवर्क की या फिर नेटवर्क का इशूज़ देखने को मिलता है तो इस वीडियो को एंड तक आप देखते रहना। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना होगा, तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पे आपको अपनी जो है मोबाइल की जो सेटिंग्स होती है आपको उसमें आपको चले जाना होता है, ठीक है। सिंपल अपनी मोबाइल की जो सेटिंग्स है उसको यहाँ से आपको ओपन करना है। अब मोबाइल की सेटिंग्स आपको ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पे क्या करना होगा कि सिंपल है, आप सभी को यहाँ पे फ्रेंड्स आपको मोबाइल नेटवर्क का एक ऑप्शन मिलेगा या फिर आपकी मोबाइल के सेटिंग्स में नेटवर्क एंड इंटरनेट का एक ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपल है, आपको उसी ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप देखो फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा कि आप सभी को यहाँ पे सबसे पहले मोबाइल नेटवर्क के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। अब मोबाइल नेटवर्क के ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी जो भी यहाँ पे आपकी जो सिम है उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, vi sim को। उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपनी सिम को यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद अपनी सिम को यहाँ से आपको बंद कर देना है एक बार से। अब जैसे ही यहाँ पे अपनी मोबाइल की सिम्स को बंद कर दोगे फिर यहाँ पर इसको दोबारा से चालू कर देना है। एंड दोबारा से फ्रेंड्स आप जैसे ही यहाँ पे अपनी सिम को चालू कर दोगे तो उसके बाद यहाँ पर देखो आपको यहाँ पर आपको आपका जो मोबाइल डाटा है यहाँ पर उसको यहाँ से इस तरीके से लॉन्ग प्रेस कर देना है। अब लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से आप यहाँ पे सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आप सभी को क्या करना होगा, यहाँ पे देखो ये वाली जो सेटिंग्स है इसे ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप सभी को एक ऑप्शन मिलेगा जो कि प्रीफरेड नेटवर्क टाइप। अब देखो यहाँ पे प्रीफरेड नेटवर्क टाइप यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको क्लिक करके आप सभी को यहाँ पे जो है ये आपका जो है थ्री जी रहेगा या फिर टू जी रहेगा, तो सिंपल इसको फोर जी कर दो। अगर आपके मोबाइल में फाइव जी मोबाइल है तो यहाँ पे आपको शो करेगा फाइव जी, तो उसको यहाँ पे फाइव जी पे सेलेक्ट करना है। अगर आपका फोर जी फ़ोन है तो फोर जी पे इसको सेलेक्ट कर देना है। अब यहाँ पर ये सेटिंग करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से बैक करना है। अब बैक करने के बाद आप सभी को क्या करना होगा, आपको इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करके आपको यहाँ पे जो है सिंपल आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो कि आपके मोबाइल में एरोप्लेन मोड के नाम से। तो सिंपल है, आपको क्या करना होगा कि आपको ये जो एरोप्लेन मोड देखने को मिलता है फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर आपको क्लिक करना है और ये एरोप्लेन मोड को ऑन कर देना है। अब जैसे ही यहाँ पे ये जो एरोप्लेन मोड का जो ऑप्शन है इसको आप ऑन करोगे तो उसके बाद आप सभी को यहाँ पे इस ऑप्शन को यहाँ से ऑफ कर देना है। अब ऑफ करने के बाद आपका नेटवर्क देखो यहाँ से फिर दोबारा से आ जाएगा एंड आपका जो नेटवर्क यहाँ पे जो है आपको ई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे जो है फोर जी लाइट आ चुका है। अगर फाइव जी है तो आपका यहाँ पे फ्रेंड्स फाइव जी देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पे आप देखो कोई भी यहाँ पे आपको नेटवर्क की प्रॉब्लम नहीं आएगी ये सेटिंग करने के बाद। इवन आपको यहाँ पे ई वाला भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड ये सेटिंग करने के बाद इंटरनेट को यूज़ करके कमेंट बॉक्स में बता देना। चलिए मिलते हैं फ्रेंड्स नई वीडियो के साथ किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।